नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको मैंने बताया है या बता चुका हूं पीछे भी कि मैंने एक ज्योतिष ज्ञान के नाम से एक सीरीज स्टार्ट की है। उसके अंदर मैं स्टार्टिंग से लेके और एडवांस तक ASTROLOGY को पढ़ाऊंगा, वो आपको बताऊंगा। तो जिसने भी वो एडवांस ASTROLOGY सीखनी है तो वो कृपया सारी वीडियो देखें। सारी वीडियो आप देखेंगे तो निश्चित ही ये मैं कह सकता हूं कि आप एक सफल एस्ट्रोलॉजर बन जाएंगे, एक आप अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन जाएंगे और अपना भी नाम कमा सकेंगे और भला कर सकेंगे लोगों का। क्योंकि अच्छा एस्ट्रोलॉजर बनने से ही भला होता है लोगों का, ताकि आप अच्छी बातें बता सकें, सही बातें बता सकें, शास्त्रों के हिसाब से बात बता सकें। कोई बात ऐसे नहीं जो मन गढ़ंत है ऐसी आपने बता दी। तो वो बहुत जरूरी है कि शास्त्रोचित नॉलेज आपको मिले, बस शास्त्रों के हिसाब से आपको सारी बातें मालूम चले और उसके हिसाब से ही आप लोगों को बताओ, आगे फैलाओ उन बातों को, तब अच्छा होता है कि इन चीजों का प्रचार प्रसार अच्छा हुआ। तो मैं ज्यादा समय वेस्ट ना करते हुए आगे पढ़ाता हूं आपको, जो आगे मैंने बताया था पीछे उसका प्रेजेंटेशन मैं लगा लेता हूं। तो लास्ट वीडियो में आ, मैंने जो आपको बताया था, आ, शायद चर राशि अचर राशि, इनके बारे में आपको मैंने सब बताया था कि कौन कौन सी राशि क्या है, और उसमें आपको थोड़ा सा हिंट इसका भी दिया था कि कौन सी राशि तमोगुण राशि कहलाती है, सतोगुण राशि कहलाती है या रजोगुण राशि कहलाती है। सतोगुण राशि को मैंने बताया था आपको कि चार पांच नौ बारह होती है, रजोगुण राशि एक आठ दो सात होती है, तमोगुण राशि तीन छह दस ग्यारह होती है। सतोगुण का क्या मतलब है? सतोगुण का मतलब होता है गुडनेस, अच्छाइयां, सात्विक गुण। हर चीज में, खान पान में, व्यवहार में, आदमी के चलने फिरने में, हर चीज के अंदर बहुत सात्विकता हो तो ऐसा सतोगुण कहलाता है। आजकल सतोगुण मिलने वाले बहुत मुश्किल है। रजोगुण राजाओं के गुण, तब जो लग्जरी में रहते हों, जैसे स्टाइल से, जैसे कृष्ण भगवान को दिखाते हैं, वो बहुत रजोगुण में दिखाते हैं, फिर खूब जवाहरात पहने हुए हैं, लग्जरी में हैं, सब चीजें, तो राजाओं वाले गुण हैं, देश प्रजा का भला करना चाहते हैं, ऐसे गुण जो होते हैं वो रजोगुण कहलाते हैं। तमोगुण होते हैं क्रोधी और गलत बोलने वाले, जो क्रोधी लोग होते हैं, थोड़ा एग्रेसिव होते हैं, गलत बोल देते हैं, व्यसन करने वाले होते हैं, ऐसे लोग क्रोधी होते हैं। तो ये राशियां देख के कि अगर आपके लगन में और चंद्र राशि इन राशियों में है किसी में से, तो आप अपने को कोशिश कीजिए कि आप इंप्रूव करें। ऐसा जरूरी नहीं है कि रजोगुण राशि जिसकी रजोगुण लगन आ रहा है या जिसका तमोगुण लगन आ रहा है तो वो निश्चित रूप से गलत या व्यसन में पड़ने वाला होगा, लेकिन हो सकता है इंक्लिनेशन उसका हो जाए कभी वहां पे, जल्दी इंक्लिनेशन हो सकता है। अगर जल्दी उसको कोई ऐसी संगति वगैरह मिले तो इस तरह की जल्दी इंक्लिनेशन हो सकता है। तो इस तरह से इन राशियों से जो मैंने आपको पीछे बताई है, ये आप अपनी पर्सनैलिटी का आइडिया लगा सकते हैं।
और आप लगा सकते हैं कि आपके अंदर क्या कमजोरियां हैं, क्या स्ट्रेंथ है, क्या वीकनेसेस हैं, या किसी दूसरे में भी क्या स्ट्रेंथ और क्या वीकनेस है, और उसके बेस पे आप करेक्टिव एक्शन को, प्रिकॉशनरी मेजर्स या करेक्टिव एक्शन को सजेस्ट कर सकते हैं कि भैया आप ऐसे करके रहिए, या आप ज्यादा बार बार में पब वगैरह में इन चीजों में मत जाइए, आपको जल्दी शौक लग सकता है, जो तमोगुण व्यक्ति वाला व्यक्ति होता है। तो वो इन चीजों को ध्यान रखना बहुत जरूरी है। उसके बाद राशि नाम व स्वरूप आता है कि राशियों के नाम और स्वरूप क्या क्या होते हैं। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये भी, क्योंकि राशियां अपने नाम के अनुसार काम करती हैं सारी। ये मैं वैसे आपको पूरा डिटेल में आगे बताऊंगा, जब धीरे धीरे चलेंगे हम लोग कुंडली एनालिसिस पे, तब आपको डिटेल में आगे मालूम चलेगा, लेकिन फिर भी हल्का हल्का हिंट देके मैं आपको यहाँ चल रहा हूँ ताकि आपको मालूम रहे। कहते हैं मेष वृष मिथुन कर्क कट सिंगा, कन्या तुलास्य वृश्चिक, धन्वी मकर कुंभो, मीन स्थितवती राशि नामानी। कुंभ कुंभ धरो नोरथ है मिथुन बिना गदा भ्रण्णरो। ये क्या कहते हैं कि भैया मेष राशि और मीनो मीन युगम धनुष्य सगुनो। देखिए ये सारी धनु राशि, मीन राशि, कुंभ राशि। अब जैसे ये कह रहा है कि कुंभ राशि कुंभ कुंभ धरो, कुंभ राशि यानी कुंभ राशि है जैसे किसी ने अपने ऊपर घड़ा रखा हुआ है, किसी पुरुष ने एक घड़ा रखा हुआ है, उस राशि की, उस राशि का जो फोटोग्राफ है वो कुंभ राशि कहलाता है। अब ये ये फोटो फोटोग्राफ आया कहाँ से? फोटोग्राफ कुछ नहीं है, मैंने बताया था आपको कि राशियां जो है ये तारों का समूह है। मतलब तारों का समूह अगर आप गौर से देखो तो आपको ऐसा लगता है कोई कोई तारों का कलेक्शन जो है कि शायद किसी कोई आदमी खड़ा है और उसके ऊपर घड़ा रखा हुआ है कंधे पे, तो उस राशि को कुंभ राशि कह दिया जाता है। मेष राशि किसे कहा जाता है? अब मेष राशि में आ जाइए आप। मेष राशि देखते हैं कि जैसे मेढ़ा मेढ़ा होता है ना, भेड़ होती है, उसके तरह से जब तारों का समूह इस तरह की शेप का हो तो वो मेष राशि हो। वृष राशि, वृष राशि के बारे में इन्होंने साफ बताया है कि वृष राशि अपने, वृष किसे कहते हैं? बैल को, सांड को, उनका भी नाम होता है। तो बैल की तरह अगर कोई नक्षत्र राशियां दिखाई दे रही हैं, राशियों का समूह इस तरह का है कि बैल की छवि दिखाई देती है। कई बार देखते हैं ना किस चीज को, तो हमें लगता है यार ये तो इस तरह की शक्ल दिखाई पड़ रही है इस चीज से, तो वही तारों का समूह है। आप तारों का समूह ऊपर देखिए तो जो बारह तारों के समूह है जिनको हमने डिसाइड किया है आज ब्रह्मांड की लोकेशन के लिए, उन बारह तारों के समूह को हमने नाम दे दिया है, मेष, वृष, मिथुन, कर्क, इस तरह से नाम दे दिया है। और उसके बेस पे फिर हमने बताया है, और वो नाम भी जो दिए हैं ऐसे ही नाम नहीं दे दिए किसी के, वो नाम भी दिए हैं उनकी आकृतियों के बेस पे कि भाई ये इस तरह की आकृति है तो उसके बेस पे उसका नाम दिया गया है। तो कहते हैं कि मेष राशि, ये राशियों के नाम है मेष, वृष, मिथुन, कर्क, सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ, मीन। ये सारी बारह राशियां हमारी हैं। कुंभ का स्वरूप क्या है कि मनुष्य ने घड़ा उठा रखा है, ये कुंभ का स्वरूप है, ये मैंने आपको अभी बताया।
मिथुन राशि राशि में उसमें क्या है कि दो पुरुष, एक पुरुष और पुरुष स्त्री का जोड़ा है, जिसके पुरुष के हाथ में गदा है और स्त्री के हाथ में वीणा है। देखिए, इन चीजों का उपयोग आपके आगे बहुत आएगा, ये चिन्हों का उपयोग भी बहुत आएगा। इन राशियों का जो ये सिग्निफिकेंस है कि भाई वो इस तरह से लगती हैं देखने में, इसका उपयोग भी आगे आएगा। वीणा व गदा उठाए हुए स्त्री पुरुष का जोड़ा, मतलब बड़े बलशाली भी है, संगीत के प्रिय भी है, ऐसे लोग जिनकी राशि मिथुन होती है, लगन मिथुन होता है। ये तो ये सब चीजें आपको इन्हीं राशियों से जज करनी है, उनकी शेप से जज करनी है कि किस तरीके से है। मीन राशि मछलियों का जोड़ा, जो मीन राशि होती है, दो मछली होती है, दोनों के अपोजिट होते हैं, एक एक तरफ पैर होते हैं तो दूसरी तरफ दूसरे का सिर होता है, तो इस तरह से अपोजिट होते हैं। मीन राशि मछलियों की राशि होती है, जोड़ा होता है। धनु राशि, धनु राशि में क्या बताया इन्होंने, बताया कि धनुर्धारी है, एक धनुर्धारी पुरुष बैठा हुआ है, उसका धनु राशि का ऊपर का हिस्सा तो पुरुष का होता है, वो तीर कमान लिए हुए खड़ा हुआ है और तीर कमान खींच रहा है, और नीचे का हिस्सा घोड़े का होता है। ये धनु राशि होती है। अब धनु राशि से क्या हम लोग सिग्निफिकेंस निकालें? तो कोई पूछेगा भैया धनु राशि तो बता दिया आपने कि आधा घोड़ा है और आधा पुरुष है, धनुष बाण लिए हुए। तो इससे ऐसा लगता है कि ऐसे जातक जो होते हैं उनका ऑब्जेक्टिव बहुत क्लियर है, मतलब धनुष बाण लिए बैठे हैं और अपने ऑब्जेक्टिव की ओर देख रहे हैं, निशाना लगाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे जातकों का ऑब्जेक्टिव बहुत क्लियर होता है लाइफ में, उनकी मंजिल बहुत क्लियर होती है, उन्हें मालूम होता है कि मुझे कहाँ जाना है। और वो फास्ट भी होते हैं क्योंकि आधी राशि जो है वो घोड़े के आकार में है, अश्व के आकार में है, तो अश्व जो है वो स्पीड के लिए माना जाता है, तो ऐसे लोग फास्ट भी बहुत होते हैं। तो फास्ट काम करने वाले, अपना ऑब्जेक्टिव बिल्कुल बना के रखने वाले, ये धनु राशि और धनु लगन वाले लोग जो होते हैं वो इस तरह के होते हैं। बाकी चीज तो धनु राशि से, धनु से जो आपने निकालनी है, अग्नि राशि है, क्या है क्या नहीं है, चर राशि है, विषम राशि है, क्रूर राशि है, वो आप निकालते रहिए, वो सब चीज तो आपको मालूम चलती रहेगी। लेकिन इसका भी सिग्निफिकेंस है कि राशियों की शेप कैसी लगती है। मकर राशि दस नंबर राशि होती है मकर राशि। मकर राशि की क्या शेप है? मुख तो हिरण का होता है, नीचे से मगरमच्छ टाइप का होता है। अब ऐसे ऐसे लोग, ये बड़े इंपॉर्टेंट राशि है कि भैया ये राशि का जो चेहरा दिखाया है कि ऊपर से तो हिरण टाइप की लग रही है, नीचे से मगरमच्छ टाइप की लग रही है, तो ये क्या, इससे क्या मतलब है? सोचिए इससे क्या मतलब हो सकता है। इससे मतलब ये हो सकता है कि भाई देखने में तो ऐसे लोग बड़े बढ़िया लगते हैं, फर्स्ट क्लास, लेकिन जब मौका मिलता है तो फिर वो छोड़ते नहीं है।
कोई ना कोई चीज का फायदा आपसे उठा लेते हैं। तो इस तरह की चीजें आपको उससे, उनके फिगर से निकालनी होंगी, जो फिगर राशियों की फिगर है, जो राशि फिगर दिखाई है। कन्या राशि, कन्या राशि क्या दिखाया है कि नाव में बैठी हुई कन्या है, उसके एक हाथ में दीपक है, दूसरे हाथ में धान या ज्वार। अभी तक क्लियर नहीं हुआ, किसी चीज में, किसी शास्त्र में धान लिखा है, किसी शास्त्र में ज्वार लिखा है, लेकिन कहीं क्लियर नहीं है एग्जैक्टली कि धान है या ज्वार है। बस ये समझ लीजिए कि अन्न है उसके एक हाथ, और एक हाथ में उसके दीपक है, एक हाथ में अन्न है। तो वो कन्या राशि, वो लड़की जो है वो नाव में बैठी हुई है, वो कन्या राशि है। तो ऐसी राशि वालों के लिए आप समझ लीजिए कि जो आपको प्रकाश दिखाते हैं, आपको रोशनी दिखाते हैं, रोशनी दिखाते हैं, आपको रोशनी में लेके जाते हैं, आपको आ, मतलब अन्न प्रोवाइड करते हैं, ऐसे लोग जो मतलब कुछ प्रोवाइड करने वाले होते हैं आपको। जरूरी नहीं कि अन्न ही प्रोवाइड करेंगे, आपको रोटी देंगे या दूध देंगे, ऐसा कुछ करेंगे, लेकिन मतलब जो आपको प्रोवाइड करने वाले होते हैं चीजें। सॉफ्ट राशि हो गई है, कन्या राशि स्त्री राशि है, सॉफ्ट राशि है। तो ऐसे राशि लगन वाले लोग जो होंगे वो थोड़े सॉफ्ट हो जाएंगे बहुत, उनका सिग्निफिकेंस ये हो जाएगा। तुला राशि, तुला राशि जो होती है वो एक पुरुष है, वो तराजू पकड़े हुए है अपने हाथ में और बाजार में है। ये चित, आपको राशि उनका चित्र दिखाई पड़ेगा अगर आप वो तारों का समूह देखते हैं, जो तुला जिसको हमने बोला हुआ है, उस तारों के समूह को अगर आप देखें तो ऐसा लगेगा जैसे तराजू हाथ में पकड़े हुए पुरुष खड़ा हुआ है। अब ऐसा क्या हुआ, इससे क्या सिग्निफिकेंस निकला कि देखिए भैया ये ऐसे लोग बड़े बैलेंसिंग होते हैं। कहते हैं ना कि ये लोग बड़े बैलेंस के बात चलते हैं, अपने आप को बड़ा तोल नाप तोल के बात करने वाले होते हैं, और व्यापारी वर्ग के होते हैं, थोड़ा सोच समझ के काम करने वाले होते हैं, क्योंकि हाथ में तराजू है इनके, तो तुमसे बहुत तोल तोल के चीज लेंगे ये, और तुम्हें बहुत तोल तोल के चीज ये देंगे। उसके बाद आता है कर्क राशि, वो तो अपने नाम के हिसाब से केकड़े की तरह है, उनमें थोड़ा सा एक गुण उनके अंदर बहुत होते हैं अच्छे, लेकिन एक डिसक्वालिटी भी होती है जो केकड़े के रूप में दिखाई है। अब केकड़ा को अगर आप देखो तो क्या केकड़े से आपको मालूम चलता है? केकड़ा को अगर आप तीन चार केकड़े अगर आप बोतल में डाल दो और वो बोतल का ढक्कन खोल दो तो वो निकल नहीं पाएंगे वहां, क्योंकि एक चढ़ता है दूसरा टांग खींच लेता है, फिर दूसरा चढ़ता है फिर तीसरा टांग खींच लेता है। तो ये क्वालिटी होती है उनकी। ऐसे लोग जो है थोड़ा सा पकड़ कर नीचे खींच लेते हैं। आल्दो बहुत अच्छी राशि है, सौम्य राशि है, जल राशि है, जल राशि होने से ऐसे लोग भावुक भी होते हैं, बड़ी अच्छी राशि है, सब कुछ है, गुण बहुत अच्छे होते हैं इनके। आगे मैं आपको जब राशियों के गुण बताऊंगा बताऊंगा बड़े अच्छी अच्छी क्वालिटीज बताऊंगा तो आपको मालूम चलेगा कि कितने अच्छे गुण हैं इनके अंदर। लेकिन किसी राशि में किसी चीज में अगर कोई गुण भी होते हैं तो छोटे मोटे अवगुण भी होते हैं, साथ आते हैं, ये तो हमारी लाइफ का पार्ट है। इक्वालिटी और डिसक्वालिटी दोनों हमारे साथ होती है। फिर सिंह राशि शेर के समान है, आप सिंह राशि वालों को क्या, आप शेर के समान से क्या समझते हो? भैया शेर बड़ी घात लगा के बैठा होता है, जैसी शिकार आता है एकदम झपटता है उसके ऊपर, पता नहीं चलता। तो सिंह राशि के लोग ऐसे ही होते हैं। सिंह राशि वाले, लगन वाले लोग जो होते हैं वो बड़े रॉयल टाइप के होते हैं, क्योंकि जंगल का राजा होता है शेर। लिव लाइफ किंग साइज उनकी आदत होती है, नेचर होती है घूमने फिरने की। पहाड़ और नदियां, ऐसी चीजें, गुफाएं, इस तरह की चीजें देखने में उनको बहुत मजा आता है, क्योंकि शेर पहाड़ों में रहता है, गुफाओं में रहता है, कंदराओं में रहता है, जंगलों में रहता है। ऐसे लोग जंगल जाना पसंद करेंगे। इनको ऐसे लोगों को बोला चलो भाई जिम कार्बेट पार्क घूम के आते हैं, तो वो एकदम रेडी हो जाएंगे, क्योंकि उनको बहुत मजा आएगा वहां जाना, क्योंकि उनकी राशि और उनका लगन या मतलब जो भी उनका है, नाम का स्वरूप ही सिंह है, तो सिंह राशि का ऐसे ही हो जाता है। वृश्चिक राशि क्या है? वृश्चिक राशि बिच्छू के समान दिखाई पड़ती है। जैसे बिच्छू होता है, नहीं छेड़ो तो कुछ नहीं है, छेड़ोगे तो भैया डंक मारेगा। तो ये सब चीजें आपको सिग्निफिकेंस आपको राशियों की फिगर से निकालनी पड़ेगी कि ऐसा क्या है ये राशियां जो उनकी फिगर दी गई हैं, या तारों का जो समूह है उस तारों के समूह की आकृति इस तरह की है, ऐसा क्या है और क्या सिग्निफिकेंस इससे निकलता है। यही वो पीछे वही चीज दी गई है, जैसे मतलब ये तारों का समूह है कैसा दिखाई पड़ता है, मेष का मेढ़े की तरह दिखाई पड़ता है, वृष का बैल की तरह दिखाई पड़ता है, मिथुन का ये दो जोड़ा जो है वो दिखाई पड़ता है, कर्क का केकड़े की तरह, सिंह का शेर की तरह वो दिखाई पड़ता है, कन्या का मैंने जैसे बताया आपको नाव में बैठी हुई है, एक हाथ में ज्वार उसके एक हाथ में दीपक है, तुला का जैसे तराजू ली पकड़े कोई आदमी खड़ा हुआ है, वृश्चिक का जैसे डंक उठे डंक वाला बिच्छू है, धनु आधा घोड़ा तीर कमान चलाने वाला मनुष्य है, मकर राशि ऊपर से हिरन नीचे से मगरमच्छ है, तो घड़े से गिरता हुआ पानी है कुंभ राशि, मीन राशि दो मछलियां हैं। तो ये राशियों के बारे में आपको बहुत ध्यान रखना जरूरी है। राशियों के बारे में आप ध्यान रखेंगे तो बहुत ही फायदा आपका होगा, और इससे मतलब आप किसी भी राशि से किसी भी तरीके की चीजों का आप आइडिया लगा सकते हैं। मतलब राशि से ही पूरी चीज खत्म कर सकते हैं आप। अगर किसी जातक की पर्सनैलिटी और नेचर आपको मालूम चल गई तो आप उससे आधी बात तो उसकी प्रेडिक्शन से वैसे समझ जाएंगे कि भाई कोई जल प्रवृत्ति का है और उसी राशि भी वीक है तो बहुत इमोशनल है, बड़ा इमोशनल टाइप का बंदा है। मीन राशि है तो थोड़ा डबल माइंडेड टाइप का है, क्योंकि दो मछली है उसके अंदर, एक के सर अलग है तो दूसरे का सर के अगर सर की तरफ पैर है, तो वो बड़े इमोशनल टाइप का आदमी है। तो ऐसे राशि वाले थोड़े के साथ क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप खुद भी आइडिया लगा सकते हो कि ऐसे लोगों के साथ जल्दी कुछ प्रॉब्लम हो जाती है या ऐसे लोग जल्दी बीमार पड़ जाते हैं, कुछ हो जाता है। तो ये पहले कोशिश कीजिए कि राशियों के हिसाब से प्रेडिक्ट करने की कोशिश कीजिए। जब राशियों के हिसाब से आपको हो जाए तब हम इस चीज पे आगे चलेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। आगे मैं आपको बताऊंगा, ये काल पुरुष में राशि विभाग है, काल पुरुष की कुंडली होती है, मतलब भगवान विष्णु का वो दिया हुआ है। मेष राशि मस्तक में होती है, ये इसमें शायद आगे मैंने फोटोग्राफ दे रखा है।
मेष राशि मस्तक, वृष राशि मुख में होती है, मिथुन राशि भुजा होती है, कर्क राशि हृदय में होती है, सिंह राशि पेट में होती है, कन्या राशि कटी पेट से नीचे का हिस्सा होता है, निचला पेट का हिस्सा, तुला बस्ती, ये थोड़ा गुप्तांग और पेट का जो निचला हिस्सा है उसके बीच का गैप होता है। वृश्चिक राशि गुप्तांग होते हैं, धनु जांग होती है, मकर घुटने होते हैं, कुंभ पिंडलिया, मीन पैर। इस प्रकार जो काल पुरुष है, काल पुरुष कौन है? विष्णु है। ये बताया गया है कि काल पुरुष है एक बड़ा सा ब्रह्मांड पूरा जो है वो एक काल पुरुष की तरह है, जिसके हाथ है, पैर है, मुख है, सब कुछ है, और वो राशियां वहां पे विराजमान है, बारह राशियां। मुख पे जो मेष, मस्तक पे जो राशि विराजमान है वो मेष है, मुख पे जो राशि विराजमान है वो वृष है, भुजा पे जो राशि विराजमान है वो मिथुन है। तो इस चीज का ध्यान रखना होता है कि भाई अगर आपकी किसी की मिथुन राशि भुजा को रिप्रेजेंट करती है, जो भुजा पे विराजमान है, अगर किसी की मिथुन राशि पीड़ित है, किसी की तीन नंबर राशि है मिथुन राशि, वो पीड़ित है, या उसका भाव स्वामी पीड़ित है, तो ऐसे आदमी की भुजाओं में प्रॉब्लम हो सकती है, भुजाओं में दर्द हो सकता है या भुजा में चोट लग सकती है, ऐसे आदमी की इन चीजों में प्रॉब्लम हो सकती है, तो आप आइडिया लगा सकते हैं। किसी की सिंह राशि है, सिंह राशि पेट को रिप्रेजेंट करती है काल पुरुष की कुंडली में, जो काल पुरुष है हमारा, तो पेट अगर किसी की सिंह राशि पीड़ित है, किसी का सिंह राशि का स्वामी पीड़ित है, जो सिंह राशि का स्वामी होता है सूर्य, तो हम कह सकते हैं कि ऐसे इंसान का पेट गड़बड़ रहता हुआ, खराब रहता। तो काल पुरुष में भी राशि विभाग का बड़ा इंपॉर्टेंस है। कुंभ राशि पिंडलियां को दिया गया है, कुंभ राशि पीड़ित हो, कुंभ का स्वामी पीड़ित हो, तो ऐसे इंसान की पिंडलियों में दर्द रह सकता है। मीन राशि पैर को दी गई है, ये प्रॉब्लम हो तो पैरों में प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप ये समझ गए होंगे कि कैसे इसके अंदर ये देखा जाता है। तो इसमें कहा गया है काल न रस्य न व्यान पुरुषाणाम कल्प ये प्रवस्वी काले, यानी जन्म समय जो राशि बलवान हो, शुभ ग्रह से युक्त दृष्ट हो, वह अंग मजबूत होगा, पुष्ट होगा, मनोहर होगा। जिस अंग की राशि में निर्बलता हो वह अंग निर्बल होगा। पाप ग्रह जिसमें हो उसमें कमजोरी आ जाएगी। तो ये जन्म की राशि देख के या कुंडली देख के ही आप विचार कर सकते हैं कि कौन सी राशि पीड़ित है, कौन सी राशि अच्छी है, और वो राशि कालपुरुष की कुंडली में किस जगह डिपेंड करती है, तो किस भाग में बॉडी के पीड़ा हो सकती है। तो ये यहाँ तक ही आज रखते हैं हम लोग। अगली बार से इनकी क्वालिटीज पढ़ेंगे कि मेष राशि वालों में क्या क्वालिटीज होती हैं, क्या डिसक्वालिटीज होती हैं, क्या उनके लकी नंबर हैं, क्या उनकी क्या चीजें हैं, वो सब चीजें हम लोग आगे बताना शुरू करेंगे। अभी इतना ही। आ, इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स भी कीजिए। कमेंट्स के जवाब आपको जरूर मिलेंगे, ये वादा है। और इसके अलावा सात फरवरी सात जनवरी 2023 से हम लोग एडवांस एस्ट्रोलॉजी क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। उसके अलावा कुंडली प्रैक्टिस की क्लास भी हम लोग करते हैं एवरी संडे, जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं कभी भी ज्वाइन कर सकते हैं दिए गए नंबर पर बात करके। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण।